हेलो एवरीवन, BIO SHIKSHA WITH AKHIL में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम 11th Biology Syllabus के ऊपर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि 11th जो क्लास है वो बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। इसमें जिन जिन यूनिट्स को शामिल किया गया है वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं for NEET exam and other entrance exams. Okay, तो आप 11th क्लास को बड़े ध्यान से पढ़ें, पूरा मन लगाकर पढ़ें। आइए हम सिलेबस के बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि इस क्लास में कितनी टोटल यूनिट्स कितनी हैं। तो टोटल यूनिट हैं पाँच। कितनी यूनिट हैं? पाँच यूनिट हैं। और ये सब आपने पढ़ रखा है, नाइन टेंथ में आपने ये सब बातें पढ़ रखी हैं। बस इलेवेंथ क्लास में और ट्वेल्थ क्लास में जो जो टॉपिक्स शामिल किए जाते हैं उनको हम थोड़ा डिटेल्ड पढ़ेंगे। सबसे पहली यूनिट जो आती है वो आती है हमारी जीव जगत में विविधता। इसमें चार चैप्टर हैं। इस यूनिट में कितने चैप्टर हैं? चार चैप्टर, जिसमें हम क्या पढ़ेंगे? जिसमें हम पादपों का, जंतुओं का वर्गीकरण पढ़ेंगे। आप सोच रहे होंगे क्या पढ़ेंगे, मैं आपको बता दूं, जैसे जीव जगत के वर्गीकरण में तो किस किस ने क्या क्या वर्गीकरण दिया ये पढ़ेंगे, जिसमें वो नील का है, कैरोलस लीनियस का है, और स्पेशली आपने नाम तो और भी हैं लेकिन जो सबसे फेमस है वो आपने पढ़ा होगा आर एच विटेकर का वर्गीकरण, ये आपने पहले भी पढ़ रखा है, उसको भी हम थोड़ा डिटेल पढ़ेंगे। इसके बाद हम वनस्पति जगत पढ़ेंगे, जिसमें हम ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म के बारे में चर्चा करेंगे। प्राणी जगत में आ जाएँगे तो एनिमल क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, ये आपने पढ़ रखा है, जैसे प्रोटोजोआ है, पोरीफेरा है, सिलेंट्रेटा है, निडेरिया है, एस्केलमंथीज है, प्लेटीहेलमंथीज है, ऑर्थोपोडा है, मोलस्का है, एनेलिडा है, कोडेट्स हैं, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो इस तरह से फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो जाएगी और फर्स्ट यूनिट सेवन मार्क्स की है। ओके, सेकेंड यूनिट में चलते हैं। सेकेंड यूनिट जो हमारे कोर्स में है वो ट्वेल्व मार्क्स की है और इसमें तीन चैप्टर हैं, जिसमें पुष्पी पादपों की आकार की, यानी कि पुष्पी पादपों की आकार की से मतलब है जितने भी प्लांट्स हैं उनमें हम रूट, स्टेम, लीव, मतलब तना, जड़, तना, पत्ती, पुष्प, पुष्पक्रम, फल, इनके बारे में पढ़ेंगे। पुष्पी पादपों का शरीर है, जितने भी टिश्यूज़ हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। और प्राणियों में संरचनात्मक संगठन में हम प्राणियों में जो टिश्यू लेवल होता है, ऊतकीय संगठन पाया जाता है, जितने टाइप के ऊतक पाए जाते हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। थर्ड यूनिट की बात करते हैं तो थर्ड यूनिट फिफ्टीन मार्क्स की मीन्स पंद्रह नंबर की है, जो है कोशिका संरचना एवं कार्य।
इसमें भी तीन चैप्टर हैं। कोशिका आप अच्छी तरह जानते हैं, ये तो आपको याद होगा ही होगा कि आपने कोशिका पढ़ी है, कोशिका कितने प्रकार की होती है, कौन-कौन से कोशिकांग होते हैं, जैसे प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक कोशिका होती है, उनके कोशिकांगों के बारे में आपने पढ़ा है। कोशिका भित्ति है, कोशिका झिल्ली है, लाइसोसोम है, माइटोकॉन्ड्रिया है, हरित हरित लवक है, आई मीन क्लोरोप्लास्ट है, पेरोक्सिसोम है, स्फेरोसोम है, ऐसे बहुत सारे कोशिकांग होते हैं जो कोशिका में पाए जाते हैं, उनके बारे में हम इस चैप्टर में हम चर्चा करेंगे। जैव अणु के बारे में बात करेंगे, आई मीन कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, प्रोटीन है, इनके बारे डीएनए है, आरएनए, इनके बारे में हम बात करेंगे। कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन, सेल साइकिल पढ़ेंगे, जिसमें माइटोसिस है, आई मीन समसूत्री विभाजन है, अर्धसूत्री विभाजन है, इस टॉपिक के ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो इस तरह से तीन यूनिट हो गई हैं। और फोर्थ यूनिट आती है, वो आती है प्लांट फिजियोलॉजी की, पादप कार्यकीय की यूनिट आती है, और ये यूनिट 18 नंबर की है और इसमें हम पांच चैप्टर पढ़ेंगे, यानी कि पादपों में परिवहन कैसे होता है, पादपों में खनिज पोषण कौन-कौन से चाहिए, कौन-कौन से दीर्घ हैं, कौन-कौन से लघु हैं, उच्च पादपों में प्रकाश संश्लेषण कैसे होता है, पादपों में श्वसन कैसे होता है, पादप की वृद्धि और उसका परिवर्धन कैसे होता है, इन सभी के बारे में जो भी हमें ज्ञान प्राप्त करना है वो हम fourth unit I mean plant physiology में प्राप्त करेंगे और ये 18 नंबर की है। फिफ्थ यूनिट और लास्ट यूनिट जो है वो भी 18 नंबर की है और ये ह्यूमन फिजियोलॉजी ही है, यानी कि मानव कार्यकी की है, और इसमें जिस टाइप से हमने पादपों में पढ़ा है उसी टाइप से हम जंतुओं में, स्पेशली हमारे कोर्स में मानव पे एम्फेसिस किया गया है। तो इसमें मानव में पाचन कैसे होता है, श्वसन कैसे होता है, परिसंचरण कैसे होता है, उत्सर्जन कैसे होता है, मानव गमन कैसे करता है, तंत्रिकीय नियंत्रण कैसे होता है, रासायनिक समन्वय मीन्स जितने भी ग्लैंड्स हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। इस तरह से अगर हम टोटल करें तो आपको बता दूं, फर्स्ट यूनिट सेवन मार्क्स की थी, दूसरी यूनिट ट्वेल्व मार्क्स की थी, तीसरी तीसरी यूनिट फिफ्टीन मार्क्स की थी, चौथी यूनिट एटीन मार्क्स की थी और पांचवी यूनिट एटीन मार्क्स की थी। तो इस तरह से टोटल सत्तर नंबर होते हैं। बाकी के तीस नंबर का प्रैक्टिकल होगा और टोटल हो जाएंगे सौ नंबर। ये एक पेपर का लेवल है। अब हमें पता है कि जो इलेवेंथ एक लोकल क्लास है और इसमें हाफ ईयरली भी होता है और एनुअल भी होता है और दोनों के मार्क्स फाइनल मार्कशीट में ऐड किए जाते हैं, इसलिए टोटल 200 नंबर का हो जाता है। कैसे होता है देखिए आप, हमें पता है कि तीन तो टेस्ट लगते हैं, यही पैटर्न था पहले भी नाइन टेंथ में, पहले का मतलब है नाइन टेंथ में तीन टेस्ट लगते हैं, ठीक है। तो उसके बाद हाफ ईयरली होती है, ये थर्ड टेस्ट बाद में होता है फेब में, लेकिन वो हाफ ईयरली में ही काउंट किया जाता है। इसके बाद हाफ ईयरली लगती है, अर्धवार्षिक परीक्षा लगती है, वो पचास नंबर की होती है। साथ ही साथ आपका प्रैक्टिकल भी लगेगा बायोलॉजी का, तो ये बीस नंबर हो गए। पचास, बीस, सत्तर और तीस, सौ, यानी कि अर्धवार्ष अर्धवार्षिक हाफ ईयरली तक का जो मामला है वो हंड्रेड मार्क्स का है।
अब आते हैं फाइनल एग्जाम, वार्षिक परीक्षा, जिसमें सत्तर नंबर का पेपर होगा और तीस नंबर का प्रैक्टिकल होगा। टोटल कितने हो गए? सौ नंबर, यानी कि टोटल अगर हाफ ईयरली और एनुअल को मिलाएँ तो दो सौ नंबर का कुल पेपर हो गया। ठीक है, तो ये पूरी गणित आपको समझ में आ गई होगी कि किस तरह से कौन-कौन से यूनिट इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि कई बच्चे क्या सोचते हैं कि लोकल एग्जाम में पास हो जाते हैं, थोड़ा सा पढ़ लेंगे पास हो जाएँगे, इनके कौन से मार्क्स आगे काम आते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये इन्फॉर्म करना चाहूँगा कि आपने बायोलॉजी सब्जेक्ट ऑप्ट किया है, तो ऐसी गलती तो भूल कर भी मत करना कि इलेवंथ क्लास है आगे चले जाएँगे, आगे चले जाएँगे, बेशक चले जाएँगे, लेकिन क्लास के लेवल पे जाएँगे, नॉलेज के लेवल पे नहीं जाएँगे। इसलिए आपको इलेवंथ क्लास उतने ही मन से पढ़नी है जितनी आप बोर्ड क्लासेस को पढ़ते हैं। क्यों लेवल क्यों इंपॉर्टेंट है, मैं आपको ये बता दूँ कि जितने भी साइंस में मोस्टली जितने भी एडमिशन होते हैं वो एंट्रेंस एग्ज़ाम लगने के बाद में एडमिशन मिलते हैं, और उन एंट्रेंस एग्ज़ाम्स में इलेवेंथ और ट्वेल्थ का सिलेबस आता है। चाहे आप बीएससी नर्सिंग ले लीजिए, मैं राजस्थान के रेफरेंस में बात कर रहा हूँ, बीएससी नर्सिंग लेनी है तो भी आपको एंट्रेंस देना पड़ेगा। नीट है या अदर कोई बीएएमएस है, बीएचएमएस है, किसी भी कोर्स में मोस्टली जितने भी कोर्सेज हैं उनमें आपको एंट्रेंस देना पड़ेगा। मान लीजिए कुछ डिप्लोमा जैसे कोर्सेज हैं तो उनमें अगर एंट्रेंस नहीं देना पड़ता तो वहाँ पर ये नॉलेज काफ़ी काम आता है। अगर आपको इलेवन ट्वेल्थ लेवल का नॉलेज नहीं है तो आपको उस कोर्स को करने में काफ़ी दिक्कतें आएंगी। ये चीज़ आप गांठ बांध लीजिएगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि इलेवेंथ क्लास का जो सिलेबस है, आपको पता है इलेवेंथ क्लास में सिलेबस चेंज कर दिया गया है, अब एनसीईआरटी लागू कर दी गई है। तो इलेवेंथ क्लास का जो वर्तमान में सिलेबस है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और नीट एग्जाम से भी और अदर एग्जाम्स में भी, और बहुत इंटरेस्टिंग है। जब आप इसको पढ़ना स्टार्ट करेंगे आपको इतना इंटरेस्ट आएगा, I can tell you. इसलिए सभी बच्चों से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर जो जो बच्चे बायोलॉजी लेना चाहते हैं, ऑप्ट करना चाहते हैं, या जिनका मन है वो अपना कन्फ्यूज़न दूर करें, जो भी करना है जल्दी करें, क्योंकि इससे ज़्यादा लेट होना आपके लिए ही नुकसानदायक हो सकता है। अगर आपने मन बना लिया है तो एक बायोलॉजी की कॉपी डालें और उस बायोलॉजी के फर्स्ट पेज के ऊपर आप अपना जो बायोलॉजी का सिलेबस है, जिसके बारे में हाल फिलहाल हम चर्चा कर रहे हैं, इसको आप यूनिट वाइज पूरा उतार लें, कॉपी कर लें कि सर पाँच यूनिट हैं, मार्किंग सिस्टम क्या है, प्रैक्टिकल का क्या है, टेस्ट का क्या है, पाँच यूनिट में कौन-कौन सी यूनिट किस किस, हाँ, मतलब कितने कितने मार्क्स की है, ये भी आप साथ के साथ नोट डाउन कर लें। ठीक है, कल से हम हमारी क्लासेस को स्टार्ट कर देंगे और मैं आपको ये भी बता दूं कि हम क्या पढ़ना स्टार्ट करना, करने जा रहे हैं। हम थर्ड यूनिट स्टार्ट करेंगे, इकाई नंबर तीन स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम सेल I mean कोशिका की संरचना एवं कार्य, इन शॉर्ट में कहूँ तो कल से हम साइटोलॉजी स्टार्ट करने जा रहे हैं। ओके, साथ ही साथ मैंने ग्रुप में ये भी देखा था कि स्कूल लेवल पे आपको एक लिंक सेंड किया गया है जिसमें आप अपना नाम, एड्रेस, जो फैकल्टी आप लेना चाहते हैं, arts, science bio, science math या एग्रीकल्चर, अगर ये आप लेना चाहते हैं तो उसको फिलअप करें और स्कूल प्रशासन को वो फॉर्म फिल करके सबमिट करें ताकि वो जल्द से जल्द आपके सेपरेट ग्रुप्स बना सकें और हम हमारी स्टडी को कंटिन्यू कर सकें। वो इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि अगर आप जितना जल्दी करेंगे उतना आप फ़ायदे में रहेंगे, क्योंकि वैसे भी स्टडीज़ हैं वो जल्द से जल्द स्टार्ट होने वाली हैं और कुछ सब्जेक्ट की स्टार्ट हो भी चुकी हैं। मैं सेपरेट ग्रुप बनने का वेट कर रहा था, लेकिन मुझे लगता नहीं कि अभी आप लोगों ने फॉर्म सबमिट किए हैं, इसलिए हाल फिलहाल मैं कुछ गैप के साथ आपको वीडियो शेयर करता रहूँगा ताकि आपको वीडियोस प्रॉपरली मिलते रहें और आप बायोलॉजी के बारे में अभी भी कुछ बच्चों को कन्फ्यूज़न हो तो वो देख सकें कि किस तरह का सब्जेक्ट है, क्या है। वैसे आप नाइन्थ क्लास में और टेंथ क्लास में पढ़ चुके हैं बायो क्या है, केमिस्ट्री क्या है, फिजिक्स क्या है, मैथ क्या है। Nothing too important and nothing too hard, ऐसी कोई ख़ास बात है नहीं जो आप सोच विचार कर रहे हैं। आपको जो भी जिस भी करियर में, आई I mean mean, जिस भी फील्ड में करियर बनाना है, झट से सोचें और फट से फॉर्म को सबमिट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट बात, कुछ बच्चे ये सोच रहे हैं कि हम बायोलॉजी, I mean हम एग्रीकल्चर लेना चाहते हैं, तो हमारी तो कोई बात ही नहीं कर रहा। मैं आपको बता दूं कि एग्रीकल्चर वाले बच्चे मोस्टली बायोलॉजी के कनेक्टेड होते हैं। मतलब पहले क्या होता था कि केवल एग्रीकल्चर वाले बच्चों के फिजिक्स का पेपर हट जाता था और एग्रीकल्चर ऐड हो जाती थी, लेकिन पिछले कुछ दो तीन साल से एग्रीकल्चर की बुक्स अलग आ रही हैं, मतलब एक सिलेबस है वो अलग आता है, अलग से कोर्स चलता है। तो जिनको एग्रीकल्चर लेनी है वो भी फटाफट से अपना कोर्स या अपने जो भी फैकल्टी है उसके बारे में स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन को नोटिफाई करवाएं, उन्हें सूचित करें और फॉर्म को सबमिट करें ताकि एग्रीकल्चर का भी एक सेपरेट ग्रुप बनाया जा सके। नेक्स्ट बात आती है कि एग्रीकल्चर वाले बच्चे सोच रहे हैं हमारा स्कोप क्या है। अगर आप ग्रुप में या वीडियो में कमेंट करके अगर ये पूछेंगे कि किन किन फील्ड्स में आप करियर बना सकते हैं तो आपको वो भी बता दिया जाएगा। लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं कि एग्रीकल्चर भी कोई कम इम्पोर्टेंट फील्ड नहीं है। आज एट प्रेजेंट की अगर बात करें तो एग्रीकल्चर में भी काफ़ी स्कोप है, बहुत ज़्यादा स्कोप है। ऐसी ऐसी जॉब्स हैं जिनके बारे में बच्चे जानते थे, जानते तक नहीं है, पेरेंट्स नहीं जानते। इसलिए आप अगर किसी को एग्रीकल्चर लेनी है तो बिना संकोच किए एग्रीकल्चर सब्जेक्ट ऑप्ट करें। ये मध्यम जो स्तर के बच्चे हैं उनके लिए तो बहुत ही मतलब बहुत गोल्डन सब्जेक्ट है, मैं आपको ये बता रहा हूँ।
इंटेलिजेंट बच्चे लेते नहीं हैं, अदरवाइज़ वो लें तो उनके लिए भी कोई बेकार नहीं है। आप बहुत हायर लेवल तक इसमें जा सकते हैं, बहुत स्कोप है। मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे बायोलॉजी के बारे में लोग क्या जानते हैं, बस डॉक्टर बनना है। मैथ्स के बारे में क्या जानते हैं बच्चे, इंजीनियरिंग करनी। और एग्रीकल्चर के बारे में अगर मैं थोड़ा निम्न स्तर पे बात करूं तो एग्रीकल्चर सुपरवाइज़र, ज़्यादा से ज़्यादा कृषि वैज्ञानिक, इससे ऊपर आप सोच नहीं पाते और ना ही आप जानते हैं। तो आप इस सोच से ऊपर आएँ और झट से जो भी सब्जेक्ट आपको ऑप्ट करना है वो ऑप्ट करें। रही बात एग्रीकल्चर के सिलेबस की, तो उस पर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा अगर आप इस वीडियो के नीचे कोई कमेंट करते हैं। फिर भी मैं सिलेबस के बारे में इन शॉर्ट आपको बता दूं, इलेवेंथ बायोलॉजी का जो सिलेबस है उस सिलेबस से आपका सिलेबस काफ़ी हद तक मैच करता है। क्या डिफरेंस है? इन शॉर्ट मैं आपको बता दूं कि जो भी इलेवेंथ बायोलॉजी का कोर्स है वो सब आपके इलेवेंथ एग्रीकल्चर बायोलॉजी में है। बस लास्ट वाली यूनिट जो ह्यूमन फिजियोलॉजी की है वो एग्रीकल्चर में नहीं चलती है, वहाँ पर इकोलॉजी ऐड हो जाती है। आगे ये बात समझ में आपकी? तो एग्रीकल्चर भी जिन बच्चों को लेनी है वो भी कल से जो वीडियो शेयर किए जाएंगे, आपको लिंक शेयर किया जाएगा, उस वीडियो को पूरा देखें और नोट डाउन करते चले जाएं कॉपी में। जो भी आपको पढ़ाया जाएगा वो बिल्कुल क्लास की तरह पढ़ाया जाएगा, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आपको आई I mean mean, अगर आपको वीडियो लिंक शेयर मिलता है तो आप उसको आगे पीछे करके देख सकते हैं, पॉज कर सकते हैं, सारी सुविधा आपके पास रखते रह, रहती है क्लास में, तो फिर भी आप पॉज नहीं दे सकते, रिवाइंड नहीं कर सकते, ठीक है। तो मैं ही मानता हूँ कि इस वीक के अंदर आप अपना डिसीजन फाइनल कर चुके होंगे और मंडे तक सेपरेट ग्रुप्स बन जाएं अगर आप लोग चाहेंगे तो। लेकिन कल से आपको साइटोलॉजी के वीडियो स्टार्ट हो जाएंगे। आप यूनिट डालें थर्ड, चैप्टर डालें एट, चैप्टर का नाम डालें कोशिका जीवन की इकाई mean cell unit of life, और जो भी वीडियो में पढ़ाया जाता है उसको कॉपी करें। बाकी की बातें हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।